Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग Coordinate Geometry exercise 7.2 NCERT का सोल्यूशन देखने वाले हैं। क्लियर है? तो 7.1 का वीडियो ऑलरेडी सॉल्यूशन अपलोडेड है दो पार्ट में, पार्ट 1 एंड पार्ट 2 में। ठीक है, आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे exercise 7.2 से। तो जितनी, जितने लोग पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो, अगर उनको exercise 7.1 में कोई प्रॉब्लम है तो उसका वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहाँ नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ देख सकते हो। क्लियर है? चलो तो आज exercise 7.2 स्टार्ट करते हैं question No. 1 से। तो जैसा पता है 7.2 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बेसिकली अगर बात करें तो Coordinate Geometry में दो फॉर्मूलेज आपके पास हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। एक डिस्टेंस फार्मूला जिससे question exercise 7.1 में है, और जो सेकंड एक्सरसाइज है 7.2 ये है सेक्शन फार्मूले पे। क्लियर? तो ये सारा एक्सरसाइज जो है 7.2 वो सेक्शन फार्मूले से सॉल्व होने वाला है। तो बस एक बार हल्का सा बता दूँ सेक्शन फार्मूला है क्या। अगर कोई भी लाइन सेगमेंट आपके पास गिवन है, किसी भी लाइन का एक कोऑर्डिनेट गिवन है x one comma y one और दूसरा coordinate B x two comma y two, ठीक है, इन दोनों कोऑर्डिनेट को हम ज्वाइन करेंगे तो एक लाइन मिलेगा हमें। इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने पे तो कोई भी पॉइंट मान लो पी है जिसका कोऑर्डिनेट मैंने एक्स कॉमा वाई मान लिया, तो ये पी अगर इस लाइन सेगमेंट ए बी को एम इस टू एन में डिवाइड कर रहा है, एम इस टू एन में डिवाइड कर रहा है, और मुझे पी का कोऑर्डिनेट निकालना है, ए और बी गिवन है, तो पी का coordinate with respect to A और बी फाइंड करना है। तो एक्स जो यहाँ पे होगा, जो कि पी का पॉइंट है एक्स, ये तुम्हारा हो जाएगा ये m multiplied by x two, M x two plus ये n multiplied by x one. जब हम एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड कर रहे हैं तो एक्स से ही काम लेना है, नीचे एम प्लस एन। और सिमिलर वे में वाई भी आ जाएगा, ये एम मल्टीप्लाई हो जाएगा वाई टू से और एन मल्टीप्लाई हो जाएगा वाई वन से अपॉन में एम प्लस एन। तो ये होता है तुम्हारा सेक्शन फार्मूला। ठीक है, इसी चीज़ को यूज़ करते हुए हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। और अगर पी मिड पॉइंट है, अगर पी मिड पॉइंट है मतलब ये ए बी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर रहा होगा। दो इक्वल हाफ में डिवाइड करने का मतलब हो गया एम और एन इक्वल होगा, मतलब वन इस टू वन में डिवाइड कर रहा है। तो अगर ए बी कोई लाइन सेगमेंट है, उसको कोई पी पॉइंट इक्वली डिवाइड कर रहा है, रेशियो वन इस टू वन है, ठीक है, और वही अगेन एक्स वन वाई वन है ए और B x two Y two है, और पी मुझे निकालना है एक्स कॉमा वाई। तो यहाँ पे हम मिड पॉइंट हम डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। पी का कोऑर्डिनेट जो एक्स हो जाएगा वो हो जाएगा एक्स वन plus x two upon two और y जो हो जाएगा वो y one plus y two upon two. तो इन दोनों चीज़ को हम यूज़ करेंगे। तो ये भी सेक्शन फार्मूला से ही आया है। फार्मूला अप्लाई करोगे तो one multiplied by x two, x two हो जाएगा, one multiplied by x one, x one हो जाएगा, अपॉन वन प्लस वन टू आ जाएगा। तो बेसिकली हमने सेक्शन फार्मूला ही यूज़ किया है, लेकिन रेशियो वन इस टू वन है तो वन का ये एम और एन वन हो गया तो ऊपर इसकी वैल्यू रही नहीं और नीचे वन प्लस वन टू हो गया। क्लियर है? तो इन्हीं दो चीज़ को हम यूज़ कर रहे होंगे इस एक्सरसाइज में और सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे हमारे पास। क्लियर? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलो क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि find the coordinates of the point which divides the join of, दो पॉइंट गिवन है ए माइनस वन कॉमा सेवन और बी फोर कॉमा माइनस थ्री, तो इसको ज्वाइन किया गया है। तो कोई पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट फाइंड करना, मान लो P कोई पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट x कॉमा वाई है, ठीक है, तो इसका कोऑर्डिनेट फाइंड करना। और ये जो P जो है ना वो ए बी को टू इस टू थ्री में डिवाइड कर रहा है, ए बी को टू इस टू थ्री में डिवाइड कर रहा है, मतलब यहाँ जो ए पी, इसका मतलब होता है A P upon P B जो है ना वो टू अपॉन थ्री है, मतलब ये हो जाता है। क्लियर? हमें P फाइंड करना है, A और B गिवन है, तो P का कोऑर्डिनेट x वो क्या हो जाएगा सेक्शन फॉर्मूला से, यहाँ जो टू है मतलब अभी मैंने बताया m x two n x one m plus n, तो ये m है तो ये एक्स टू, ये तुम्हारा point x one comma y one है और ये point x two comma y two है, तो ये m जो टू है वो मल्टीप्लाई होगा इस फोर से, एक्स टू से, तो वो हो जाएगा एट, मैं थोड़ा डायरेक्टली कर रहा हूँ, प्लस ये जो थ्री है वो मल्टीप्लाई होगा इस एक्स वन से, वो माइनस वन है, तो three into minus one minus three, तो साइन के साथ लेना नीचे m प्लस एन मतलब टू प्लस थ्री। क्लियर? तो सॉल्व किया, ये आ गया eight minus three five upon five is equal to one. Similar में y निकालेंगे, y क्या हो जाएगा, ये टू जो है वो मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री से, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स, और ये जो थ्री है वो मल्टीप्लाई होगा सेवन से, तो ये हो जाएगा twenty one upon two plus three मतलब एम प्लस एन, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन फाइव थ्री। ठीक है, तो हमें पॉइंट निकालना था P का, तो P का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा वन कॉमा थ्री, तो वन कॉमा थ्री वो पॉइंट है जो ए बी लाइन सेगमेंट को टू इस टू थ्री में डिवाइड कर रहा है। क्लियर, समझ में आ गया? मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे, find the coordinates of the point of the trisection. देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगेन कोई दो पॉइंट है ए और बी मान लिया, ए एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट है minus two comma minus three, B एक पॉइंट है फोर कॉमा माइनस वन, इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन किया। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन फाइंड करना है। तो ट्राइसेक्शन मतलब तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होने वाले पॉइंट्स, वो कौन कौन से होंगे। तो तीन पार्ट में डिवाइड करने का मतलब ये हो गया कि जैसे यहाँ पे P आ गया और यहाँ पे Q, हमें दो पॉइंट चाहिए P और Q। अब ये ट्राइसेक्ट हो गया AP, PQ, QB में। तो यहाँ पे ट्राइसेक्शन का मतलब हो गया AP is equal to PQ is equal to BQ होगा, तीनों पार्ट इक्वल होंगे। तो यहाँ पे एक टाइम के लिए हमने P का कोऑर्डिनेट मान लिया x one comma y one और Q को मान लिया x two comma y two. ये फाइंड करना है हमें। तो यहाँ पे AP, PQ और QB का रेस जो लेंथ है वो इक्वल है। तो अगर AP का लेंथ तुम लैम्डा मान रहे हो तो ये भी लैम्डा है और ये भी लैम्डा है। तो यहाँ पे अब देखो दो पॉइंट है P और Q। अब डिसाइड करो तुम्हें पहले P निकालना है या Q निकालना है। अगर पहले P निकाल रहे हो, ठीक है, तो रेशियो क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, AP अपॉन PB का रेशियो देखोगे तो AP कितना है लैम्डा अपॉन PB कितना हो जाएगा, PB का length lambda plus lambda two lambda, तो रेशियो वन इस टू टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये रेशियो वन इस टू टू हो जाएगा अगर तुम्हें पहले P निकालना है। और अगर Q निकालना है तो हम रेशियो देखेंगे AQ अपॉन BQ का, कि Q किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है AB को। तो यहाँ पे AQ क्या हो जाएगा, lambda plus lambda two lambda upon BQ क्या है लैम्डा, तो ये टू इस टू वन हो जाएगा। तो पहले P निकालना है या Q, पहले वो डिसाइड कर लो, उसके अकॉर्डिंग रेशियो लोगे। तो मान लो पहले हम P निकालते हैं, जब P निकाल रहे हैं तो रेशियो हो जाएगा वन इस टू टू का, तो रेशियो वन इस टू टू का हो जाएगा, ठीक है। मैंने वन इस टू टू लिख दिया रेशियो। तो P कोऑर्डिनेट क्या है एक्स वन, तो एक्स वन क्या हो जाएगा, यहाँ जो m होता है वो मल्टीप्लाई होगा इस फोर से, एक्स टू से, तो वन इंटू फोर फोर, ये जो टू है वो मल्टीप्लाई होगा इस वाले x से, वो क्या है माइनस टू, तो ये तुम्हारा आ जाएगा one multiplied by four, four हो गया, टू मल्टीप्लाइड बाय माइनस टू, ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा माइनस फोर, क्लियर। और अपॉन में m plus n, one plus two, तो four minus four zero upon three, तो ये तुम्हारा आ गया zero comma zero upon three मतलब जीरो। वैसे ही वाई वन निकालोगे, वाई वन क्या हो जाएगा, ये जो वन है वो मल्टीप्लाइड होगा इस माइनस वन से, ठीक है, इस माइनस वन से, तो कितना आ जाएगा वन इंटू माइनस वन, तो माइनस वन, और ये टू मल्टीप्लाई होगा इस माइनस थ्री से, तो two into minus three minus six upon two plus one plus two, नीचे वन प्लस टू, तो ये हो गया minus one minus six minus seven upon three. तो ये जो पी पॉइंट आ गया, पी पॉइंट वो तुम्हारे पास आ गया zero comma minus seven upon three. अब क्यू जाओगे, जब क्यू जाओगे तो क्यू निकाल सकते हो ratio two is to one लेकर सिमिलर वे में, या एक और चीज़ है यहाँ पे मिड पॉइंट थ्योरम लगा सकते हो तो थोड़ा सा इजी हो जाएगा। देखो अब मैं यहाँ फिर से बता रहा हूँ, देखो तुमने क्या किया, यहाँ पे ये पी पॉइंट तुम्हारे पास आ गया, पी क्या आ गया zero comma minus seven upon three, और यहाँ पे बी पॉइंट है, बी क्या है फोर कॉमा माइनस वन, और क्यू यहाँ बीच में लाई कर रहा है। तो क्यू कौन सा पॉइंट है, क्यू वो पॉइंट है जो बी पी बी को, पी बी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड, देखो यह भी लैम्डा है ये भी लैम्डा है, तो मतलब ये वन इस टू वन में डिवाइड कर रहा है। तो कहने का मतलब है पी निकालने के बाद तुम पी बी में मिड पॉइंट थ्योरम लगा सकते हो। क्यू क्या था X two comma Y two, तो मिड पॉइंट थ्योरम से निकाल सकते हो, या again A Q upon B Q two is to one लेके भी निकाल सकते हो, वो काम भी कर सकते हो, लेकिन मिड पॉइंट थ्योरम लगा थोड़ा सा ईजी पड़ जाएगा। तो क्यू क्या है एक्स टू, तो एक्स टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये जीरो प्लस फोर मतलब four upon one plus one two, ये पॉइंट आ गया टू, और वाई टू क्या हो जाएगा माइनस सेवन अपॉन थ्री और ये माइनस वन अपॉन टू, तो ये तुम्हारा हो जाएगा minus seven minus three upon six, इस टू को हमने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो माइनस टेन अपॉन सिक्स, मतलब टू से कैंसिल किया माइनस फाइव अपॉन थ्री, तो ये क्यू पॉइंट जो आ गया, क्यू पॉइंट वो हो गया तुम्हारे पास two comma minus five upon three, ये आ जाएगा। समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्यू को तुम कैसे भी निकाल सकते हो, two is to one ratio लेके, मतलब ये टू इस टू वन में डिवाइड करेगा इसको, या पी निकाल चुके हो तो पी बी का मिड पॉइंट हो जाएगा क्यू। तो हमने मिड पॉइंट थ्योरम लगा दिया यहाँ पे, तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा। क्लियर है। चलते हैं, मूव करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। देखो थर्ड क्वेश्चन काइंड ऑफ अगर पूछा जाता है तो केस स्टडी में पूछा जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन सिंपल ही है, बस एक लंबे से पैराग्राफ में गिवन है। वो क्या कह रहे हैं, to conduct a sports day activities in your rectangular shaped school ground ABCD. कोई एबीसीडी रेक्टेंगुलर ग्राउंड है स्कूल का, ठीक है। Lines have been drawn with a chalk powder, हमने चॉक पाउडर से लाइन ड्रॉ कर दिया, ये देख रहे हो वन टू थ्री फोर फाइव, ये हमने मान लो काइंड ऑफ ट्रैक बना दिया है।
At a distance of 1 metre each, ठीक है, at a distance of 1, ये सारा डिस्टेंस 1 मीटर है। उसके बाद 100 flower pots have been placed at a distance of 1 metre from each along A D. ये 1 2 3 सब 1 1 मीटर के गैप में है, मतलब हर एक ट्रैक की जो विड्थ लोगे वो 1 मीटर है। और ये अलोंग ए बी हो गया। वर्टिकली बात करें ए से लेकर डी तक तो हमने 100 फ्लावर पॉट्स प्लेस किए हैं, सबके बीच का डिस्टेंस 1 मीटर है। तो बात करें अगर ए डी, ए डी के डिस्टेंस की बात करें तो ए डी तुम्हारा 100 मीटर हो गया, क्योंकि 100 फ्लावर पॉट्स प्लेस्ड है 1 1 मीटर पे। और अगर हम ए बी की बात करें तो ए बी तुम्हारा 10 मीटर है काइंड, ठीक है, 1 2 ऐसे 10 मीटर की बना, 10 ट्रैक हमने बना दिया है, ये मान लो। अब देखिए ये यहाँ तक मान लिया, ठीक है। अब उसने क्या कहा है यहाँ पे, उसका आगे क्वेश्चन है Niharika runs 1/4 of the distance A D. Niharika को हमने एन से मान लिया, जो निहारिका है वो ए डी का 1/4 रन करती है, तो ए डी मतलब ये डिस्टेंस ए डी, तो ए डी कितना था 100, तो 100 मीटर का 1/4 मतलब कितना हो गया 25 मीटर। तो रन कितना करती है 25 metre along A D on the second line, second line पे, इस लाइन पे रन कर रही है कितना 25 मीटर। तो निहारिका का क्या, इसको मान लें कोऑर्डिनेट एक्सिस गिवन है, अगर ये कोऑर्डिनेट एक्सिस गिवन है, ये तुम्हारा ओरिजिन है, तो ये सेकंड ट्रैक पर रन कर रही है, तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना हो गया 2, और वर्टिकली कितना जा रही है, वर्टिकली जा रही है एडी के अलॉन्ग 25 मीटर, तो ये 2,25 हो गया निहारिका कोऑर्डिनेट, निहारिका का। वैसे ही हम निकालेंगे Preet, Preet run 1/5 of the distance AD, जो प्रीत है उसको पी से मान लिया, तो प्रीत कितना रन कर रही है 1/5 ऑफ 100 अलोंग एडी, तो एडी डिस्टेंस है 100, उसका 1/5 मतलब 20 हो जाएगा ये, तो 20 रन कर रही है अलोंग एडी, मतलब कि वर्टिकल डिस्टेंस पे, और कौन से ट्रैक पे, 8th line पे, यहाँ पे। तो एक्स कोऑर्डिनेट हॉरिजॉन्टल देखेंगे वो हो जाएगा 8, और वर्टिकल कितना जा रही है 20 मीटर, तो ये हो गया 20। तो कहने का मतलब तुम्हें ये मान लो निहारिका है, ये मान लो प्रीत है, ठीक है। तो इसका और इसका कोऑर्डिनेट आ गया एन और पी आ गया तुम्हारे पास। पूछा क्या है, what is the distance between both the flag, इन दोनों ने यहाँ पे एक फ्लैग पोस्ट किया लगाया होगा, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, तो बेसिकली हमें एनपी निकालना है, तो एनपी के बीच में क्या लगा देंगे हम, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देंगे, तो लगाते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला, ये क्या हो जाएगा under root x two minus x one, तो एट माइनस टू मैं डायरेक्टली अप्लाई कर रहा हूँ, फर्स्ट एक्सरसाइज हम कर चुके हैं, तो अब ये मैं मान के चल रहा हूँ तुम लोग को आता होगा। तो eight minus two six, six का square thirty six plus twenty minus twenty five minus five, minus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, तो थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा fifty, sixty one, under root sixty one metre. दोनों फ्लैग के बीच का डिस्टेंस 61 मीटर है। अब उसके बाद क्या बोल रहा है ये, if Rashmi has to post a blue flag, Rashmi को कहीं पे, अ, ब्लू फ्लैग पोस्ट करना है exactly half way between the line segment joining the two flags. तो मतलब हमने क्या किया, एन और पी ये दो फ्लैग पोस्ट किया पहले निहारिका और प्रीत ने, रश्मि को कहीं एग्जैक्टली बीच में एक ब्लू फ्लैग पोस्ट करना है। तो मान लो रश्मि को हमने आर पॉइंट से आर कोऑर्डिनेट से दिखा दिया, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हुआ, कोऑर्डिनेट हमने एक्स कॉमा वाई मान लिया, तो वो एन पी का मिड पॉइंट है। अगर मिड पॉइंट है तो इसको एन पी को वन इस टू वन में डिवाइड करेगा। एन पी एक लाइन सेगमेंट हो गया, वन इस टू वन में डिवाइड करेगा। एन का कोऑर्डिनेट है two comma twenty five, P coordinate है एट कॉमा ट्वेंटी और हमें आर निकालना है। तो यहाँ पे हम मिड पॉइंट थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। तो मिड पॉइंट थ्योरम से यहाँ पे एक्स क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा ये two plus eight ten upon one plus one two. Mid point theorem मैंने स्टार्टिंग में बता दिया है वीडियो के, एक बार जिसने नहीं देखा है देख लेना है स्टार्टिंग में, ठीक है। कम से कम फॉर्मूला पता हो, उसके बाद चैप्टर या एक्सरसाइज करने बैठना, सिर्फ आके डायरेक्टली वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं है। तो ये हो जाएगा फाइव, ठीक है, ये आ गया तुम्हारा फाइव। अब y निकालेंगे तो y क्या हो जाएगा, y coordinate twenty five plus twenty, forty five upon two. तो कहने का मतलब है जो मिड वे जो होगा, रश्मि जो फ्लैग पोस्ट करेगी उसको करना पड़ेगा five comma forty five upon two coordinate, ये इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखने में लग रहा है क्वेश्चन कुछ ऊट पटांग सा है, कुछ ऊट पटांग सा नहीं है, बस आपको ये कोऑर्डिनेट फाइंड करना था, उसके बाद बेसिक क्वेश्चन बन गया। तो ये केस स्टडी में पूछा जा सकता है। जो बच्चे इस साल अपीयर हो गए 2021 में, अभी मई में जो पेपर होगा, तो उनके लिए ये केस स्टडी में पूछ सकते हैं इस क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट है ये। ओके, चलो आगे मूव करते हैं फोर्थ पे। फोर्थ क्या है, find the ratio in which the line segment. देखो हाँ, तो यहाँ पे रेशियो फाइंड करना है, किस रेशियो में अगर इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करें, मतलब यहाँ एक पॉइंट है A minus three comma ten और एक पॉइंट है B six comma minus eight, इन दोनों पॉइंट को हमने ज्वाइन किया तो एक लाइन सेगमेंट बना और एक पॉइंट एक पॉइंट है ए बी पे, मान लिया पॉइंट पी है जो माइनस वन कॉमा सिक्स है, तो वो इस ए बी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा होगा। तो अभी तक हम क्या कर रहे थे, एक line segment A B given था, एक पॉइंट था पी जो इसको एम इस टू एन में डिवाइड कर रहा था, ये पी निकालते थे। अब क्या है, ए गिवन है, बी गिवन है, पी गिवन है, रेशियो पूछा गया है। तो याद रखना, मैं यहाँ पे तुम लोग को चैप्टर नहीं पढ़ा रहा हूँ, सीधा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो याद रखना जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है रेशियो फाइंड करना, किस रेशियो में हमें डिवाइड कर रहा है, तो रेशियो मान लिया करो लैम्डा इस टू वन में डिवाइड कर रहा है हमेशा, एम इस टू एन मत मानना, क्योंकि एम इस टू एन मानोगे तुम्हारे पास सॉल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो हम लैम्डा इस टू वन मान लेते हैं रेशियो हमेशा, ठीक है, कि जो पी पॉइंट है वो इसको लैम्डा इस टू वन में डिवाइड करेगा। तो m की जगह लैम्डा आ गया और n की जगह फॉर्मूले में वन रखोगे, n की जगह, m की जगह लैम्डा। तो अब अप्लाई करेंगे वही सेक्शन फॉर्मूला। तो सेक्शन फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर बात करें, मुझे p coordinate लिखना है, ठीक है, p coordinate ये x कॉमा वाई मान लिया, तो ये जो x है p coordinate के अकॉर्डिंग वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ये लैम्डा मल्टीप्लाइड बाय यहाँ जो x होता है वो हो जाएगा सिक्स लैम्डा, और ये जो वन होता है वो मल्टीप्लाई होगा इस वाले एक्स कोऑर्डिनेट से, मतलब माइनस थ्री, और नीचे क्या आ जाएगा लैम्डा प्लस वन, और ये एक्स के इक्वल है, पी कोऑर्डिनेट माइनस वन के इक्वल है, तो यहाँ पे minus one is equal to six lambda minus three upon lambda plus one. तो लैम्डा प्लस वन को यहाँ से लैम्डा सॉल्व कर लेंगे, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो minus lambda minus one is equal to six lambda minus three. तो लैम्डा को यहाँ ले गए और माइनस थ्री को यहाँ ले आए, तो minus one plus three six lambda plus lambda seven lambda, ठीक है। सॉल्व किया तो ये हो जाएगा two is equal to seven lambda. तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई, टू अपॉन सेवन, ठीक है। तो यही तुम्हारा रेशियो हो जाएगा, लैम्डा टू अपॉन सेवन आ गया। तो अगर लैम्डा की वैल्यू टू अपॉन सेवन आई है तो जो रेशियो होगा ना वो हो जाएगा टू इस टू सेवन, ये याद रखना, ठीक है। अगर लैम्डा की वैल्यू टू अपॉन सेवन आई है तो जो पी पॉइंट है वो इसको टू इस टू सेवन में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो लैम्डा इस टू वन हमारा रेशियो था, तो ये two upon seven is to one हो गया। तो हमने क्या किया, इस फ्रैक्शन को यहाँ से अवॉइड करने के लिए यहाँ भी सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ भी सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, रेशियो है ना, तो ये हो जाएगा, यहाँ सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ भी करना पड़ेगा सेवन से मल्टीप्लाई, तो ये सेवन सेवन कैंसिल आउट, ये हो जाएगा two, two is to seven. तो जो भी लैम्डा की वैल्यू होगी वही तुम्हारा रेशियो हो जाएगा, इस वन से मतलब ही नहीं रहता है फिर। अगर लैम्डा की वैल्यू वन आ गई, मान लो कहो से लैम्डा की वैल्यू वन आ गई तो रेशियो हो जाएगा, नीचे वन मान लेंगे तो वन इस टू वन। क्लियर है, समझ में आ गया। तो कभी भी रेशियो निकालना होगा तो रेशियो अगर तुम्हें अज्यूम करना है तो lambda is to one ratio assume क्या करो, या के इस टू वन, मतलब यहाँ पे एन को वन लोगे, lambda is to one, K is to one, M is to one, ऐसे लेकर सॉल्व करोगे। और लैम्डा इस टू वन मान रहे हो तो लैम्डा सॉल्व करोगे, वही जो भी रेशियो आएगा, लैम्डा की जो वैल्यू आएगी वही रेशियो हो जाता है। क्लियर। मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। Find the ratio in which the line segment A one comma minus five and B minus four comma five is divided. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। बच्चे इसमें कंफ्यूज भी होते हैं, सॉल्व भी नहीं होता है, डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, find the ratio in which the line segment joining the point. तो एक पॉइंट है ए, ठीक है, ए पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट है वन कॉमा माइनस फाइव, एक बी पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट है माइनस फोर कॉमा फाइव, इसको ज्वाइन किया गया है। तो कह रहे हैं find the ratio in which the line segment joining the point is divided by the x axis. तो ये एक्स एक्सिस तो कहीं पर कट कर रहा होगा, ठीक है। तो एक्स एक्सिस में से मान लो ये तुम्हारा कोऑर्डिनेट है, ये लाइन जो है तुम्हारा ऐसे कुछ जा रहा है, मान लो, मान लिया अभी ऐसे कुछ जा रहा है, तो एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, मान लिया अभी।
ठीक है, तो ये ए है, ये पॉइंट मान लिया हमने पी है। तो यहाँ पे कह सकते हैं ना एक्स एक्सिस इस ए बी लाइन सेगमेंट को डिवाइड कर रहा है किसी रेशियो में, तो वो रेशियो पूछा गया है। ठीक है, तो A P upon P B कुछ तो रेशियो आएगा, वो रेशियो पूछा गया है। ठीक है, और पी भी नहीं पता है हमें, लेकिन हमें पी यहाँ पे उसने एक्स एक्सिस जो बोला है ना, तो हमें एक चीज़ बताई गई है यहाँ पे, अगर एक्स एक्सिस पे लाइन सेगमेंट इंटरसेक्ट कर रहा है तो पी का कोऑर्डिनेट जो भी होगा वो एक्स कॉमा जीरो का फॉर्म होगा। पी का कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा जीरो का फॉर्म होगा, क्योंकि एक्स एक्सिस पे कट कर रहा है तो एक्स एक्सिस पे जो वाई पॉइंट होता है वो जीरो होता है, तो जो पी जो होगा वो एक्स कॉमा जीरो का फॉर्म होगा। और पूछा क्या है किस रेशियो में, तो मैंने क्या कहा था अभी अभी जस्ट हमने क्वेश्चन नंबर फोर में देखा था, अगर पूछा गया है इन विच रेशियो, रेशियो पूछा गया है तो हमेशा लैम्डा इस टू वन मान लो। तो मान लो ये एक्स एक्सिस पे एक्स कॉमा जीरो को इंटरसेक्ट कर रहा है और ये लैम्डा इस टू वन में डिवाइड हो रहा है, ये मान लिया हमने। ठीक है, ऐसे मान लेंगे। यहाँ पे जीरो क्यों लिया है, क्योंकि A B line segment X axis पे कट हो रहा है, तो एक्स एक्सिस में इंटरसेक्ट होगा तो वाई कोऑर्डिनेट जो होगा एक्स एक्सिस पे वो जीरो होगा हमेशा, ये ध्यान रखना। क्लियर। अब यहाँ से हमें निकालना है, सॉल्व करना है क्वेश्चन को। ठीक है, तो देखो अगेन वही काम करेंगे, हमें एक्स सेक्शन फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो ए बी लाइन सेगमेंट है, पी इंटरसेक्ट, पी पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रहा है और पी इसको लैम्डा इस टू वन में डिवाइड कर रहा है, तो पी का जो एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू ये लैम्डा मल्टीप्लाई होगा इस एक्स से, मतलब माइनस फोर लैम्डा, और ये वन मल्टीप्लाई होगा वन से, तो plus one upon lambda plus one, ये एक्स कोऑर्डिनेट हो गया। ठीक है, वाई कोऑर्डिनेट की बात करें, ये जो वाई कोऑर्डिनेट है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा अगेन लैम्डा मल्टीप्लाई होगा यहाँ वाले वाई से, मतलब फाइव से, फाइव लैम्डा, और ये वन मल्टीप्लाई होगा इस माइनस फाइव से, तो one into minus five minus five, और नीचे क्या आ जाएगा लैम्डा प्लस वन। अब देखो हमें ये एक्स नहीं पता है तो यहाँ पर लैम्डा सॉल्व करना पॉसिबल नहीं होगा, एक्स भी अननोन है लैम्डा भी अननोन है, लेकिन ये वाई तो पता है, वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे जीरो है, तो यहाँ पे हम इसको जीरो के इक्वल कर देंगे, इसको हम जीरो के इक्वल कर देंगे। ठीक है, तो जैसे जीरो के इक्वल करेंगे यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी, तो ये तुम्हारा हो जाएगा zero is equal to five lambda minus five upon lambda plus five. तो ये लैम्डा प्लस वन जो है वो जीरो से मल्टीप्लाई होकर जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये तुम्हारा आ जाएगा five lambda minus five is equal to zero, तो five lambda is equal to five, तो लैम्डा की वैल्यू फाइव अपॉन फाइव मतलब वन, तो लैम्डा वन आ गया। तो अब हमें कोऑर्डिनेट फाइंड करना था, तो y तो पता है जीरो है, लैम्डा की वैल्यू वन आ गई, तो x फाइंड कर लो। तो यहाँ पे हमने लैम्डा को वन पुट कर दिया, तो minus four plus one upon one plus one, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू। ठीक है, तो कोऑर्डिनेट पी जो आ गया वो minus three upon two comma zero, ये आंसर लिखोगे। और रेशियो भी पूछा था, तो लैम्डा की वैल्यू वन आ गई, तो मैंने कहा था लैम्डा की वैल्यू अगर वन आई है तो इसको वन अपॉन वन लिख लो, तो रेशियो क्या हो जाएगा, रेशियो हो जाएगा तुम्हारा वन इस टू वन।
क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर 5 भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है बोर्ड में, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है, बच्चे कंफ्यूज करते हैं, तो ध्यान से इसको एक दो बार समझ लेना अगर समझ में नहीं आया है तो। क्लियर है? तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 तक ही कर रहे हैं 1st पार्ट में। फिर से बता दूं, जितने लोग चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो उनको बता दूं, हम लोग इसे पार्ट वाइज में सॉल्व कर रहे हैं ताकि वीडियो का लेंथ काफ़ी लंबा ना हो जाए, आप लोग देखने में बोर ना हो। क्लियर है? तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 तक ही करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग 6 से कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो उम्मीद है जो भी डाउट्स वगैरह आपका क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 5 तक था exercise 7.2 में वो क्लियर हो गया होगा। तो अगर वीडियो यूज़फुल लगा हो, वीडियो से कुछ सीख के जा रहे हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, और जितने, जितने लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा देना। ओके, जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।